हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए नई जॉब भर्ती की नई सूचना लेकर के आगे हैं। कार्यालय छत्तीसगढ़ राज्य लघु वन उपज सहकारी संघ छत्तीसगढ़ के अंतर्गत वन विभाग द्वारा एक नई भर्ती के लिए Notification निकाला है। इसके लिए पूरे छत्तीसगढ़ के सभी व्यक्ति जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं, चाहे महिला उम्मीदवार हैं चाहे पुरुष उम्मीदवार हैं, इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए चौदह तारीख बारह महीने दो हज़ार बाईस रात्रि के बारह बजे तक का यहाँ पर समय दिया गया है। तो आज के वीडियो में जानेंगे छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ मर्यादित द्वारा निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में। बता दें, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। चौदह तारीख बारहवें महीने दो हज़ार बाईस रात्रि के बारह बजे तक आप इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ के जिले के हर एक व्यक्ति, चाहे महिला उम्मीदवार हैं चाहे पुरुष उम्मीदवार हैं, इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बात करें पदों के बारे में तो यहाँ पर मैनेजर जो कि परियोजना प्रबंधन के तौर पर काम करेंगे, उनके लिए एक पदों पर भर्ती निकाली गई है। बात करें मैनेजर जो कि परियोजना प्रबंधन के लिए होंगे, इनकी योग्यता के बारे में तो यहाँ पर वनस्पति शास्त्र या फिर वानिकी में जो है स्नातकोत्तर की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया है कि पाँच वर्षों का अनुभव होना चाहिए ग्रामीण विकास कार्यों में या फिर ग्रामीण विकास कार्यों के अंतर्गत इनको जो है प्राथमिकता दी जाएगी। बात करें इनको मिलने वाले वेतन के बारे में तो यहाँ पर उनचास हजार रुपये का प्रति माह इनको जो है वेतन दिया जाएगा। दूसरी पद यहाँ पर है मैनेजर जो कि परियोजना वित्त के लिए होंगे, अर्थात चार्टर अकाउंटेंट की यहाँ पर एक पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए चार्टर अकाउंटेंट की जो है डिग्री होनी चाहिए। साथ ही साथ एक वर्षों का अनुभव है, वे व्यक्ति इसके लिए अनु आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। उनचास हजार रुपये का प्रति माह इनको भी वेतन दिया जाएगा। तीसरे नंबर की पोस्ट है मैनेजर जो कि संग्रहण के लिए होंगे। यहाँ पर भी एक पदों पर भर्ती निकाली गई है। अगर आपके पास विज्ञान, वानिकी या फिर कृषि के अंतर्गत जो है स्नातकोत्तर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है, साथ ही साथ आपके पास पाँच वर्षों का जो अनुभव है, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उनचास हजार रुपये का प्रति महीने का आपको जो है वेतन दिया जाएगा। चौथे नंबर की पोस्ट है मैनेजर की, जो कि प्रसंस्करण विभाग के अंतर्गत आएंगे। एक पदों पर भर्ती की जाएगी। बात करें इनके क्वालिफिकेशन की तो बी ई या फिर बी टेक की डिग्री होनी चाहिए, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर एक वर्षों का जो है लगभग अनुभव मांगा गया है, तो आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री है तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उनचास हजार रुपये का यहाँ पर आपको भी प्रति माह वेतन दिया जाएगा। पांचवें नंबर की पोस्ट है मैनेजर की, जो कि विपणन के अंतर्गत होंगी। इसमें भी एक पदों पर भर्ती की जाएगी। एम बी ए की डिग्री है तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ मार्केटिंग के क्षेत्र में पाँच वर्षों का यहाँ पर अनुभव भी मांगा गया है, तब आप अप्लाई कर पाएंगे। उनचास हजार रुपये का प्रति महीने का जो है आपको यहाँ पर वेतन देखने को मिलेगा।
छठे नंबर की पोस्ट है सहायक प्रोग्रामर, जो कि परियोजना के अंतर्गत होंगे। एक पदों पर इनकी भी भर्ती की जाएगी। बीटेक की डिग्री होनी चाहिए या फिर आपके पास कंप्यूटर साइंस की डिग्री होनी चाहिए या फिर आपने एम एस सी किया हुआ है I T के अंतर्गत तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और एक वर्षों का यहाँ पर प्रोग्रामिंग कार्यों में जो है अनुभव मांगा गया है, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सत्ताईस हज़ार चार सौ चालीस रुपये का प्रति महीने का जो है आपको यहाँ पर वेतन देखने को मिलेगा। सातवें नंबर की पोस्ट है अकाउंट असिस्टेंट, जो कि परियोजना के अंतर्गत होंगे। एक पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी। एम कॉम की आपके पास डिग्री होनी चाहिए, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बीस हज़ार नौ सौ रुपये का प्रति महीने जो है आपको वेतन दिया जाएगा। बात करें यहाँ पर समय सारणी के बारे में तो विज्ञापन तेईस तारीख ग्यारह महीने दो हज़ार बाईस को जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन करने की जो प्रक्रिया है अट्ठाईस तारीख ग्यारह महीने दो हज़ार बाईस ग्यारह बजे से शुरू हो गई है। आप इसके लिए चौदह तारीख बारहवें महीने दो हज़ार बाईस रात्रि के बारह बजे तक ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तेईस तारीख बारह महीने दो हज़ार बाईस को पात्र और अपात्र की सूची जो है यहाँ पर जारी कर दी जाएगी, जिसके लिए आप दावा आपत्ति लगा सकते हैं। और मूल प्रति की जो सूची है, जो साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा और जो भी व्यक्ति पात्र होते हैं, चयन सूची होती है छः तारीख पहले महीने दो हज़ार तेईस में यहाँ पर जारी कर दी जाएगी। और बात करें कौशल परीक्षा साक्षात्कार और अंतिम परिणाम घोषणा के लिए तो यहाँ पर सत्ताईस तारीख दूसरे महीने दो हज़ार तेईस तक यहाँ पर आपकी अंतिम परिणाम घोषित जो है चयन कर दी जाएगी। जो भी चयनित उम्मीदवार हैं, अंतिम तिथि तेरह तारीख तीसरे महीने दो हज़ार तेईस तक इसके लिए जो है विज्ञापन के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो जो भी प्रक्रिया होगी ऑनलाइन आवेदन करने की चौदह तारीख बारह महीने दो हज़ार बाईस तक चलेगी, इसके लिए यहाँ पर समय दिया गया है। उसके बाद तेईस तारीख बारह महीने दो हज़ार बाईस को जो भी व्यक्ति पात्र और अपात्र होते हैं उसकी सूची प्रकाशित कर दी जाएगी। दावा आपत्ति के लिए तीस तारीख बारह महीने दो हज़ार बाईस संध्या के साढ़े पाँच बजे तक जो है आपको समय दिया जाएगा। फिर उसके बाद जो भी पात्र सूची होंगी उसके लिए जो भी प्रकाशन है छः तारीख पहले महीने दो हज़ार तेईस में किया जाएगा। और बाकी की डिटेल के लिए आप पी डी एफ फाइल को अच्छे से देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पी डी एफ फाइल मिल जाएगी। बात करें आवेदकों की उम्र सीमा के बारे में तो एक तारीख ग्यारह महीने दो हज़ार इक्कीस के आधार पर यहाँ पर उम्र की गणना की जाएगी। न्यूनतम जो उम्र है इक्कीस वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम पैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ शासन द्वारा आपको उम्र सीमा में भी यहाँ पर छूट देखने को मिलेगी। अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार हैं तो यहाँ पर अलग अलग जो उम्र सीमा में छूट देखने को मिलेगी उसके बारे में जानकारी दी गई है। बता दें यहाँ पर कार्य दायित्वों के बारे में भी जानकारी दी गई है। आप जिस भी पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके कार्य दायित्वों के बारे में भी यहाँ पर आप अच्छे से जानकारी हासिल कर सकते हैं। और बाकी की विस्तृत जानकारी के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए पी डी एफ फाइल को देख सकते हैं। बात करें ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया के बारे में विस्तृत जानकारी के लिए यहाँ पर वेबसाइट के बारे में जानकारी दी गई है। W W dot C G M F P F E D dot O R G पर जो है आप विजिट करके अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो से जुड़ी किसी तरह के प्रश्न या फिर आपके कुछ सुझाव हैं कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अन्य लोगों के पास शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही रोजगार परक जानकारी के लिए chhattisgarh rojgar news को सब्सक्राइब जरूर करिए। हम आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में नई रोजगार परक जानकारी के साथ। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।